Gyan Prakash. तो दोस्तों RO ARO की परीक्षा में आपके पास समय बहुत कम बचा हुआ है। जितना भी समय आपके पास बचा हुआ है उसका अगर आप सही तरीके से यूटिलाइजेशन करें तो निश्चित तौर से RO ARO की जो प्रारंभिक परीक्षा है इसको आप क्रैक कर सकते हैं। सबसे बड़ा जो आपको एडवांटेज मिलता है RO ARO की परीक्षा में वो ये है कि इसमें जो प्रश्न होते हैं वो 80% फैक्चुअल होते हैं, यानी कि अगर आप तथ्यों को रट सकते हैं, याद कर सकते हैं तो आप इस परीक्षा को क्रैक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पता ही है कि जो आपकी परीक्षा है ये 11 फरवरी को होनी है और 11 फरवरी के आने में अब समय नहीं बचा हुआ है। तो अगर आपके पास 30 दिन बचे हुए हैं तो इन 30 दिनों में भी आप इस परीक्षा के लिए एक सही तरीके से अगर आप समय का, अपनी ऊर्जा का और एक व्यवस्थित टाइम टेबल का प्रयोग करें तो पूरी तैयारी आप कर सकते हैं, आराम से प्री आप क्रैक कर सकते हैं। तो कैसे करना होगा? तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स ये है कि क्या ज़रूरी है, क्या ज़रूरी नहीं है, ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट होता है। क्योंकि अगर आपको यही पता नहीं है कि क्या नहीं पढ़ना है तो आपकी जो ऊर्जा होगी वो अनावश्यक व्यर्थ होगी। तो बस वही पढ़ें जो कि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा तीन सबसे ज़रूरी चीज़ें और इन तथ्यों पर ध्यान आप ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जिसके माध्यम से आप आसानी से ये पूरी की पूरी जो परीक्षा है उसको आप क्रैक कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि वो तथ्य कौन-कौन से हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर फोकस ये करना पड़ेगा कि आपको प्रायिकता यानी कि प्रायोरिटीज़ पर क्या-क्या रखना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले आपको जो आपका समय है उसको मैनेज करना पड़ेगा। बिना टाइम मैनेजमेंट किए आप इस परीक्षा को क्रैक नहीं कर सकते हैं, यानी कि समय प्रबंधन सबसे ज़रूरी तथ्य है यहाँ पर। अगर आप इसको प्रबंधित कर ले गए तो आप आराम से इस परीक्षा को क्रैक कर ले जाएंगे। समय प्रबंधन के अंतर्गत आपको अपना जो स्टडी टाइम है उसको व्यवस्थित करना होगा और इस प्रकार से इसको आप व्यवस्थित करें कि प्रतिदिन यानी कि पर डे कम से कम आप आठ घंटे का समय स्टडी को ज़रूर दे सकें। ये आपके मुताबिक हो सकता है। सुबह में अगर आप ज़्यादा समय निकालते हैं तो सुबह में निकाल लीजिए या फिर शाम को, या फिर आप चाहें तो इसे आप बदल सकते हैं। जैसे कि सुबह अगर आपने तीन घंटे का समय निकाल लिया है तो फिर दोपहर में अगर आपको जो है दो घंटे का भी समय मिल जाता है तो शाम को तो आसानी से आप तीन घंटे मैनेज कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि इसको आप कैसे मैनेज करेंगे। मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आपको अपना जो स्टडी टाइम है उसमें क्या-क्या चीज़ें प्रायोरिटी पर रखनी है। देखो दोस्तों, सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आपने अब तक जो पढ़ा है, ठीक है, उसका रिवीजन होना चाहिए, क्योंकि अगर आप रिवाइज़ नहीं करेंगे तो तथ्य आपको भूल जाएंगे, एग्ज़ाम में कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो रिवीजन के लिए आपको प्रतिदिन सबसे ज़्यादा समय देना है, मतलब रिवीजन के बाद जो समय बचे तब उसमें आपको नया जो पढ़ना है वो पढ़ना है। तो रिवीजन के लिए डेढ़ से दो घंटे का समय आपके पास होना चाहिए, डेढ़ से दो घंटे आप रिवीजन को दीजिए। और देखो फ्रेंड्स, अगर आपके पास घटना चक्र है या फिर आपने कोई टेस्ट सीरीज ले रखा है तो यहाँ पर कम से कम दो घंटे का समय आप इसको भी दें। एक घंटा घटना चक्र को, एक घंटा, एक, एक घंटा टेस्ट सीरीज को। अगर आप टेस्ट सीरीज नहीं लगा रहे हैं तो लगाइए, कम से कम आठ से दस टेस्ट सीरीज आराम से लगा लीजिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी होता है। और जो टेस्ट सीरीज बनाई जाती है तो डेफिनेटली उसमें नए प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं, जो कि एग्ज़ाम में भी कभी-कभी सीधे-सीधे पूछ लिए जाते हैं। तो टेस्ट ज़रूर लगाइएगा और जीसी भी लगाइएगा, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स, अब कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं, कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं हैं, इसके लिए आप पी वाई क्यूज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। पी वाई क्यूज़ कब तक का पढ़ें इस पर बात करेंगे, लेकिन उसके पहले आपको बता दें कि यहाँ पर जो समय प्रबंधन है उसमें करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। करंट अफेयर के लिए भी आप कम से कम एक से लेकर डेढ़ घंटे का जो समय है उसको ज़रूर दें, ठीक है। अब जो पी वाई क्यूज हैं और पिछले साल के जो क्वेश्चन पेपर हैं और जो ट्रेंड चल रहा है उसके मुताबिक अगर आप देखेंगे तो सबसे ज़रूरी जो विषय हैं, सबसे ज़रूरी जो टॉपिक हैं, उसमें मैं मानता हूं कि जैसे कि पॉलिटी हो गई आपकी, पॉलिटी से आपने देखा होगा कि लगभग 20 से 25 प्रश्न आपको देखने को मिल जाते हैं। तो पॉलिटी से 20 से 25 प्रश्न। इसके अलावा दोस्तों हिस्ट्री आप पढ़ेंगे तो हिस्ट्री में मॉडर्न हिस्ट्री और मेडिवल हिस्ट्री सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपका जो मॉडर्न हिस्ट्री वाला पोर्शन है तो इसको आप ज़रूर देखिएगा, इससे भी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रश्न आपको मिलेंगे। कभी-कभी 20 प्रश्न तक आपको मिल जाते हैं हिस्ट्री से। तो आपको जो है मॉडर्न हिस्ट्री पर ज़्यादा फोकस करना है। एंशिएंट और मेडिवल को अगर आप चाहें तो लूसेंट से पढ़ लीजिएगा और जीसी में जो प्रश्न है उसको देख लीजिएगा, ठीक है। RO ARO में हिंदी के लिए आपको विशेष प्रयास करना पड़ेगा। हिंदी में कुल 60 प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रयास करिएगा कि कम से कम 50 प्रश्न आप इसमें सही सही कर ले जाएं। पी वाई क्यूज और जो मार्केट में टेस्ट सीरीज हैं उसको लगाने से आप निश्चित रूप से पचास पचास प्रश्नों तक सही कर पाएंगे। ई वी एस और साइंस, साइंस में भी बायोलॉजी के जो प्रश्न होते हैं वो ज़्यादातर मतलब ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो ये टॉपिक भी काफ़ी ज़रूरी है। लगभग 20 प्रश्न यहाँ से भी पूछ लिए जाते हैं। प्रश्नों की संख्या कम ज़्यादा भी हो सकती है। करंट अफेयर से भी आप मानते हैं कि 20 से 25 प्रश्न हो जाते हैं। ये सारे टॉपिक आपको कवर करने पड़ेंगे और यूपी स्पेशल भी आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कुछ टॉपिक हैं जिनको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। साथ ही साथ ज्योग्राफी से भी बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गए। पी वाई क्यू कब से कब तक का लगाना है दोस्तों, तो आर ओ के लिए जो पिछले तीन साल की परीक्षाएं हुई हैं कम से कम उसको लगा लीजिए। जैसे कि 2021 वाला तो सबसे ज़रूरी है।
2016 में दो बार की परीक्षाएँ हुई हैं, इसके बाद 2015, तो यहाँ पर आपको जो है 2014 में परीक्षा हुई थी। तो आप इस प्रकार सारे प्रश्न पत्रों को लगा लीजिएगा। और पीसीएस में आप जानते हैं 2023 से लेकर स्टार्ट करिए और 2022, 2021, 2020 और 2019, तो 2019 तक का ये कुल मिला के लगभग 8-9 सेट हो रहे हैं, तो इसको भी आप ज़रूर लगाइएगा। और देखो फ्रेंड्स, अब घटना चक्र पढ़ने का समय नहीं है, आप घटना चक्र पूरा ना पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि घटना चक्र अगर पूरा पढ़ने बैठ गए तो पूरा महीना निकल जाएगा और आपके पास एक महीने से भी कम का समय है। तो घटना चक्र में जो वन लाइनर पोर्शन होता है उसको देख लीजिएगा। साथ ही साथ आप लूसेंट अगर आपने नहीं पढ़ा है, अगर आपने स्टडी तो की है लेकिन फैक्ट आपको नहीं पता है, तो लूसेंट से आप जो है एंशिएंट हिस्ट्री को पढ़ लीजिए, ये आपके लिए कम समय लेगा। मेडिवल हिस्ट्री भी आप लूसेंट से कंप्लीट कर लीजिए। ज्योग्राफी और पॉलिटी ये टॉपिक आप कंप्लीट कर लीजिए लूसेंट से, आपका समय बच जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने कहा कि टाइम मैनेजमेंट सबसे इम्पॉर्टेंट है और रिवीजन उससे भी ज़्यादा। तो रिवीजन करते रहिए, समय प्रबंधन करते रहिए, जो चीज़ें मैंने यहाँ पर बताई हैं इन चीज़ों को फोकस में रख के आगे बढ़िए। बाकी टाइम टू टाइम आपको यहाँ पर गाइडेंस मिलता रहेगा। और यहाँ पर आपको जो है अब तीन तीन दिन का टारगेट मैं आपको उपलब्ध कराऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ये टारगेट जब मैं उपलब्ध कराऊं तो वीडियोज़ के माध्यम से जो नोटिफिकेशन आता है वो आप तक पहुँच सके। Thank you so much, please do like and share. Thank you.